बिहार में सिक्षा विवस्था का हाल बेहाल हो गया है सिक्षा विवाग के अपर सचीफ के के पाठक के कई कठो नियमों के बाब जूत कोई सुधार होता नहीं दिख रहा अब एक नया मामला अर्या से सामने आया है जहां पेड़ पर चड़ कर छात्रों को प्रश्ण पत्र बाटा गया और छात्र कमरे के बजाए फीड में परिक्षा देते नजर आए दरसर शुकरवार को रहिया के फॉर्विस गंज कॉलेज में 11 और 12 की टेस्स परिक्षा हो रही थी जा छात्रों के लिए बैठनी की कोई विवस्था नहीं थी इतना ही नहीं छात्रों को सिक्षो को द्वारा प्रश्ण पत्र की कॉपी को पेड़ पर चड़ कर बाटा गया ऐसे में छात्रों को भी प्रश्ण पत्र लेने के लिए पेड़ तक जाना पड़ा चात्रों की संख्या दिक होने से और कॉलेज की लचर विवस्था के कारण अनेकों चात्रों के प्रश्ण उपस्र और उत्तर पुस्ति का फट गए जससे उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ा इस पूरे घड़ना करम का वीडियो शोशल मीडिया पर अब तेजी से वाइरल हो रहा है पहले आप भी देखिए ये वाइरल वीडियो इसी के साथ बिहार विध्याले परिक्ष समिती की ओर से सत्र दोज़ार बाइस चौबिस और सत्र तेईस पच्चिस के छात्रों की ग्यार्मी और बार्मी का टेस पिछले चौबिस सितंबद दोज़ाद तेईस से चल रहा है शुकरवार को भी परिक्षा शुरू होने से पहले फॉर्विस गंच कॉलेज प्रसाशन को प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका वित्रण करना था कॉलेज के करमचारी उससे क्लास रूम में नहीं बाट कर बगीचे में लेकर चले गए बाटने वाले पेड़ पर चुड़ गए और नीचे स्टुडेंस आ गए सिक्षविवाग में केके पाटे के सुधार की कोशिश को पतीला लगाने में सिक्षव करमी कोई कसर नहीं छोड़ रहे है है किया चीज का चलता है बता है ज्याटा है है और बैटकर बनाई है जमा किती है चाहिए बैम तो यह उसके लिए घ्लाइन लगा आप खड़ा उसमें मुखां कपरेगाँ है एक तना रख downloads कि यह चीज़ का चल रहा है कि यह चीज़ का चल रहा है बता है वालेज का हिंदी पेपर चलता है क्लासरूम पशाक नहीं लिया क्या बोला कि अ सब कि लासरूमें ताला लगा हुआ है कि इसके बैठके बनाई है जमा किजे जाहिए यह बहुत मुस्किन सब्सक्राइब उसके यह बीजिती ऐसा था कि लाइन लगा कि खड़ा उसमें मुकान सब पर्चा फुट जाएगा जब पर इपन इसना भी चुटा हूँ इसना लगे है